नमस्कार दोस्तों, 21 सितंबर 2020 के daily news current affairs discussion में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले लेक्चर की पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं और मुझसे जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। पहला जो न्यूज़ है, <laughs> amid fierce protest Rajya Sabha passes two farms bill. देखिए हुआ क्या दोस्तों कि अभी फार्म बिल्स के ऊपर काफी बवाल चल रहा है। दो फार्म बिल्स राज्यसभा में जब पास होने के लिए पहुंचे तो उनको वॉइस वोट से पास किया गया। अभी देखिए जब बिल पास होते हैं राज्यसभा में या फिर लोकसभा में, वॉइस वोट क्या होता है आप इस चीज को समझिए। जो उस हाउस को प्रिसाइड कर रहा है, जो कि आपका लोकसभा केस में होगा स्पीकर, अगर स्पीकर नहीं है तो डेप्यूटी स्पीकर, और राज्यसभा केस में होगा चेयरमैन, अगर चेयरमैन नहीं है तो डेप्यूटी चेयरमैन। अभी जब वॉइस वोट होगा और मान लीजिए किसी इशू को पास कराना है, वो इशू डिस्कशन के लिए आया, तो उस इशू में जो स्पीकर है या जो भी प्रिसाइड कर रहा है उस हाउस को पर्सन, वो पार्लियामेंट से बोलेगा, उस हाउस से बोलेगा कि भाई जो लोग फेवर में अपना हाथ ऊपर उठाओ, जो लोग अगेंस्ट में हाथ ऊपर उठाओ, और ओवरऑल इस वॉइस वोट से यह देख लिया जाएगा कि हाँ भाई इस बिल के ऊपर मेजॉरिटी का सपोर्ट है कि नहीं है, ठीक है ना। तो नॉर्मल कर इस तरीके से वो बिल्स को पास कराया जाता है जिसके ऊपर सबकी हामी होती है, ठीक है ना, कोई उसको मना करने वाला नहीं है। लेकिन हुआ यह है कि देखिए इन फार्म बिल्स के ऊपर काफी प्रॉब्लम चल रही है, जो फार्म सेक्टर की जो दो बिल्स है ना, इनके ऊपर काफी प्रॉब्लम चल रही है। तो डेप्यूटी चेयरमैन थे साहब थे हरिवंश साहब, हरिवंश साहब इस समय पे हेड कर रहे थे राज्यसभा को। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने वॉइस वोट से इन बिल्स को पास कराया। लेकिन इस राज्यसभा में कुछ ऐसे लोग थे जो ये डिमांड कर रहे थे कि भैया इन बिल्स के ऊपर आप रेजोल्यूशन के थ्रू वोटिंग कराओ। देखिए मिस्टर रागेश एमपी हैं, इन्होंने बोला कि मैं अपनी सीट में था और मैंने एक वोट के लिए मांगा। वोट मतलब कि ये चाहते हैं, कई सारे मेंबर्स एक्चुअली राज्यसभा के चाहते थे कि ये जो दो लेजिस्लेशन है, कौन-कौन से, farmers produce trade and commerce promotion and facilitation bill 2020, farmers empowerment and protection agreement and price assurance and farm services bill 2020। अभी इन दो को आप वॉइस वोट से ना पास करा के आप प्रॉपर वोटिंग के थ्रू पास कराओ। होता क्या है दोस्तों कि वॉइस वोट से वो बिल्स पास कराए जाते हैं जिसके ऊपर ऑलमोस्ट पूरी की पूरी राज्यसभा में हाँ ये इस बात पे हामी है कि ठीक है भाई ये हम सपोर्ट करते हैं, मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर्स। अभी यहाँ पे जब एक बहुत बड़ा तबका, ऑलमोस्ट सारी की सारी अपोजिशन पार्टी ये बोल रही है कि इस बिल के ऊपर वोटिंग चाहिए हमको, वॉइस वोट नहीं चाहिए। वोटिंग मतलब सब लोग वोट डालेंगे कि हाँ भाई हम इसको फेवर करते हैं या अपोज करते हैं। अभी वॉइस वोट बिना किसी कंट्रोवर्सी की होनी चाहिए, और यहाँ कंट्रोवर्सी हो गई। यहाँ पे लोग भैया माइक्रोफोन तोड़ने को उतार आए, ठीक है, टेबल बजाने लगे, पेपर उड़ाने लगे हवा में। तो जब इस तरीके का अपोजिशन था राज्यसभा में तो आप वोटिंग करवा देते इन बिलों के ऊपर, आपको वॉइस वोट से पास कराने की क्या जरूरत थी।
तो इसलिए ये इशू कल बहुत ज्यादा न्यूज में था, ठीक है। और इस इशू के बाद जो अपोजिशन है राज्यसभा में, उसने बोला कि हम एक नो कॉन्फिडेंस नोटिस दे रहे हैं डेप्यूटी चेयरमैन के अगेंस्ट। क्या नो कॉन्फिडेंस नोटिस है कि डेप्यूटी चेयरमैन को जब हम ये बोल रहे हैं कि आप पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के हिसाब से किसी एक पर्टिकुलर बिल को पास कराने के लिए वॉइस वोट का इस्तेमाल ना करके प्रॉपर वोटिंग करवाइए, तो जब पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स में लिखा है कि एक बड़ा तबका पार्लियामेंट का इस बात की डिमांड कर रहा है कि अगर बिल पास हो रहे तो आप वोटिंग के साथ डिमांड करिए, तो वोटिंग करवाइए ना। यहाँ पे डेप्यूटी चेयरमैन हरिवंश ने बिलों को वॉइस वोट से पास कर दिया। तो यहाँ पे फिर रूलिंग पार्टी वर्सेस अपोजिशन की बहस आ गई। रूलिंग पार्टी के जो मेंबर्स हैं वो बोलने लगे कि अपोजिशन वाले अनरूली कंडक्ट कर रहे हैं। लेकिन बात देखिए दोस्तों ये है कि अगर इस बात की डिमांड आई थी कि भैया इन बिलों पे वोटिंग करानी चाहिए तो वोटिंग करा देनी चाहिए थी। वॉइस वोट से जब कोई बिल पास होता है तो उस बिल पे ज्यादा बहस नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि उस बिल को ज्यादातर लोग सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन फार्म बिल्स के ऊपर बहुत समय से कंट्रोवर्सी चल रही है, तो उसको एक वॉइस वोट से पास करा देना कहीं ना कहीं अनडेमोक्रेटिक है। अब बात आती है कि भैया राज्यसभा के डेप्यूटी चेयरमैन के अगेंस्ट नो कॉन्फिडेंस का नोटिस आया तो मतलब इनको निकालने के प्रोविजंस को भी देखना पड़ेगा। तो डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा को कौन निकाल सकता है, इनको इलेक्ट कौन करता है, राज्यसभा के मेंबर्स ही इलेक्ट करते हैं from a member amongst themselves. आपको पता है कि राज्यसभा का चेयरमैन कौन है, वाइस प्रेसिडेंट। इनके एब्सेंस में कौन हेड करता है, डेप्यूटी चेयरमैन हेड करते हैं। कभी डेप्यूटी चेयरमैन हेड कर रहे हैं राज्यसभा को, इनको अगर हटाना है तो राज्यसभा के मेंबर्स को एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से, मतलब majority of the full membership of the house. और अगर राज्यसभा एक रेजोल्यूशन पास कर देता है जिसमें majority of the full membership of house ये बोलता है कि डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा को हटाइए, तो उनको राज्यसभा के डेप्यूटी चेयरमैन की पोस्ट से हटा दिया जाएगा। और जब ऐसे रेजोल्यूशन को पास कराने के लिए कंसीडर किया है राज्यसभा में, उस समय पे जो डेप्यूटी चेयरमैन है वो राज्यसभा को प्रिसाइड नहीं कर सकते। और अभी के लिए जो डेप्यूटी चेयरमैन हरिवंश हैं वो राज्यसभा को प्रिसाइड कर रहे हैं। फिर भैया गवर्नमेंट यहाँ बात कर रही है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को अमेंड करने की, ठीक है ना। तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को अमेंड किया जा रहा है और ये बोला जा रहा है कि भैया एनजीओ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस या कोई एक ऐसा एसोसिएशन जो फॉरेन डोनेशन को रिसीव करता है, उस फॉरेन डोनेशन को रिसीव करने के लिए इस एनजीओ के ऑफिस बेयरर के पास, डायरेक्टर के पास और जो दो दूसरे इसके की फंक्शनरीज हैं उनके पास आधार कार्ड का होना मैंडेटरी है। कहीं ना कहीं आप देखोगे पिछले कुछ चार से पांच सालों में गवर्नमेंट ने एनजीओ के ऊपर काफी सारा रेगुलेशन किया है। एनजीओ के ऊपर ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी की बात कही जा रही है। होता यह है दोस्तों कि एनजीओ के पास हजारों करोड़ रुपए का फॉरेन कंट्रीब्यूशन आता है हर साल। अभी जरूरी यह है कि जेन्युइन और नॉन जेन्युइन के बीच का डिफरेंशिएशन होना जरूरी है और इस बात पे एक थीसिस होनी बहुत ज़रूरी है कि भाई वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो सच में लोगों के लिए काम कर रहे हैं, वेलफेयर ऑफ द सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं, वो बिना किसी डर के काम कर सकें, और वो लोग जो उस पैसे का इस्तेमाल करके जो कि बाहर से आ रहा है इंडिया की सिक्योरिटी को, इंडिया के डेवलपमेंट को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, उनके ऊपर एक रेगुलेशन लगाया जाए। यहाँ पे इस बिल के अमेंडमेंट में यह भी बोला गया है कि public servant and corporation owned और कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट, ये उनको उन लिस्ट ऑफ एंटिटीज में इंक्लूड किया जाएगा जो कि फॉरेन डोनेशंस नहीं ले सकती। तो अभी के लिए जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं और वो एंटिटीज, वो कॉर्पोरेशंस जिनको गवर्नमेंट ओन करती है, अब ये लोग फॉरेन डोनेशंस नहीं ले पाएंगे। कहीं ना कहीं फॉरेन डोनेशंस में ये बोला जा रहा है कि ये फॉरेन डोनेशंस हमारे देश की इंटरनल सिक्योरिटी को हर्ट कर रही है। कई बार तो ये भी बोला गया है कि यूएसए के प्रेशर ग्रुप्स, चाइना के प्रेशर ग्रुप्स पैसे को फनल करके इन एनजीओज के पास पहुंचाते हैं और फिर अपने एजेंडा को इन एनजीओज के द्वारा पूरा करते हैं, ठीक है ना। इस फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को 1976 में इनैक्ट किया गया था, 2010 में इसको अमेंड किया गया है और लगातार यूनियन मिनिस्ट्री इसमें चेंजेस करती रहती है। अभी लेटेस्ट अमेंडमेंट लेके आया जा रहा है। इस लेटेस्ट अमेंडमेंट के अंदर क्या बोला जा रहा है कि जिन एनजीओज के पास फॉरेन से डोनेशन आ रही है, पहले एक लिमिट थी कि अपने एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में वो मैक्सिमम 50% पैसा खत्म कर सकते हैं। अब यह बोला जा रहा है कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अंदर अगर कोई एनजीओ रजिस्टर्ड है तो फर्स्ट ऑफ ऑल उस एनजीओ में जितने भी की फंक्शंस उनके पास आधार कार्ड होना चाहिए। दूसरा, वो अपने टोटल खर्चे का 20% से ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस में नहीं खर्च कर सकते। कहीं ना कहीं उनके अकाउंट स्टेटमेंट्स को सरकार ऑडिट करती है। देखिए क्या लिखा हुआ है, the foreign contribution regulation act 2010 was enacted to regulate the acceptance and utilization of foreign contribution or foreign hospitality by certain individuals or associations or companies, and to prohibit acceptance and utilization of foreign contribution or foreign hospitality for any activities detrimental to the national interest in the matters connected therewith or incidental thereto. यानी कि सरकार के पास ये ताकत है एफसीआरए के अंदर कि जो भी पैसा बाहर से आ रहा है किसी भी एसोसिएशन के पास, कंपनी के पास, एनजीओ के पास, उसको देश के वेलफेयर के लिए इस्तेमाल किया जाए, उस एसोसिएशन के वेलफेयर के लिए इस्तेमाल किया जाए, चलेगा, लेकिन उसको ऐसी जगहों पे इम्प्लाई नहीं किया जा सकता, यूज नहीं किया जा सकता जो नेशनल इंटरेस्ट को, नेशनल सिक्योरिटी को अफेक्ट करते हैं। अभी annual flow of foreign contribution को देखा जाए तो 2010 से लेकर 2019 के बीच में जो पैसा बाहर से इंडिया के अंदर आ रहा है वो ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। और कहीं ना कहीं ये बोला गया है जो इंडिया में एनजीओ रजिस्टर हैं वो बेसिक स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स को भी पूरा नहीं कर रहे हैं। यानी उनसे बोला जाता है कि आप अपने एनुअल रिटर्न्स फाइल, रिटर्न्स फाइल करिए, आपने पैसा कहाँ कहाँ खत्म किया उसके अकाउंट्स को मेंटेन करिए। इन अकाउंट्स को ऑडिट कर सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट करी गई कोई एजेंसी। तो ये एजेंसीज ना अपने अकाउंट्स को ऑडिट करवाते हैं, अपने अकाउंट्स को प्रॉपर तरीके से मेंटेन नहीं करते, अपने एनुअल रिटर्न्स को फाइल नहीं करते, और जो पैसा इनके पास आता है उससे वो इंडिया की डेवलपमेंट और प्रोग्रेस को रोकने की कोशिश करते हैं।
इसलिए इंडियन गवर्नमेंट ने 2010 से लेकर 2019 के बीच में 19,000 रेसिपिएंट ऑर्गेनाइजेशन के लाइसेंसेस को कैंसिल किया है। बहुत सारे के अगेंस्ट तो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन भी शुरू किया गया है एफसीआरए एक्ट के अंदर। जनरल स्टडीज पेपर टू में ये चीज आपको काम आएगी। फिर भाई World Bank seeks universal eligibility. मैं आपको उसको सिंपल एक चीज समझाता हूं दोस्तों। देखिए, आपको पता है जब कोरोना का पैंडेमिक फैल रहा था उस समय पे वर्ल्ड बैंक ने एक बिलियन डॉलर का लोन दिया था हमारी भारत सरकार को, ताकि कोरोना वायरस के थ्रेट के साथ जूझा जा सके, इंडिया में नेशनल हेल्थ सिस्टम्स को इंप्रूव किया जा सके, ओवरऑल इकोनॉमी को इंप्रूव किया जा सके। ये बात यहां पे बोली गई थी, ठीक है। ये जो पैसा आया था इंडिया में एक बिलियन डॉलर, ये किसके तहत आया था? India COVID nineteen emergency response and health systems strengthening project, ठीक है ना, जिसमें एक बिलियन डॉलर दिया था इंडिया को किसने? International Bank for Reconstruction and Development, जो कि वर्ल्ड बैंक की ही ब्रांच है। इस पैसे के थ्रू जो प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूट होंगे उसमें रेलवे मिनिस्ट्री भी आती है। अब बात यह है कि आपको पता है दोस्तों, इंडिया में बहुत सी पॉलिसीज चलती हैं। एक चलती है पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी, एक चलती है एमएसएमई पॉलिसी, एक चलती है स्टार्टअप पॉलिसी। इन सब पॉलिसीज के चलते होता क्या है कि मान लीजिए गवर्नमेंट डिपार्टमेंट अपने किसी भी काम के लिए कोई सामान खरीदती है, तो इन पॉलिसीज के तहत बोला क्या जाता है, पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी के तहत बोला जाता है कि गवर्नमेंट में इस्तेमाल होने वाला इतना सामान कम से कम इतना परसेंट मेक इन इंडिया होना चाहिए, इतना परसेंट एमएसएमई द्वारा खरीदा हुआ होना चाहिए, इतना परसेंट इंडिया के स्टार्टअप द्वारा खरीदा हुआ होना चाहिए। तो वर्ल्ड बैंक ने यह पैसा यूनिवर्सल एलिजिबिलिटी के आधार पर दिया था, यानी कि यहां पे किसी तरीके की कोई कंडीशनैलिटी नहीं लगेगी। यानी वर्ल्ड बैंक द्वारा दिए गए एक बिलियन डॉलर के पैसे को अगर आपको कुछ खरीदने में लगाना है तो वो कोई भी, मतलब किसी के लिए भी एप्लीकेबल होना चाहिए। यानी कल की डेट में अभी सरकार के पास एक बिलियन डॉलर आया है और रेलवेज मिनिस्ट्री अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए कुछ सामान खरीदती है, तो वो सामान खरीदने में ये नहीं बोल सकती कि हम मेक इन इंडिया वाला ही खरीदेंगे, ये नहीं बोल सकती कि जो एमएसएमई ने बताया वही खरीदेंगे, ये नहीं बोल सकती कि स्टार्टअप इंडिया वालों ने जो बनाया वही खरीदेंगे। कोई भी सामान उनको खरीदना पड़ेगा, तो जो उनके टेंडर है ना वो उनको उस हिसाब से निकलवाने पड़ेंगे। तो यही पे यहाँ पे हो रहा है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने अपने सारे जोनल रेलवेज को, प्रोडक्शन यूनिट्स को, मेजर एस्टैब्लिशमेंट को एक लेटर लिखा है और बोला जितने भी टेंडर डॉक्यूमेंट है उनमें किसी भी तरीके की एलिजिबिलिटी नहीं होनी चाहिए। कभी के लिए जो टेंडर डॉक्यूमेंट्स उसमें साफ साफ लिखा हुआ होता है कि पब्लिक प्रोक्योरमेंट को कुछ इस हिसाब से खरीदना है कि मेक इन इंडिया सामान खरीदना है, एमएसएमई का सामान खरीदना है। नहीं, वर्ल्ड बैंक वाले पैसे से अगर आप कुछ सामान खरीद रहे हो तो किसी भी तरीके की एलिजिबिलिटी नहीं, यूनिवर्सल एलिजिबिलिटी है, किसी के भी सामान को आपको खरीदना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि जो मेक इन इंडिया है वही खरीदोगे, जो एमएसएमई है वो खरीदोगे। बस यही ये न्यूज बता रही है, ठीक है। फिर यहां पे एक और नई न्यूज निकल के आ रही है। आपको पता है joint comprehensive programme of action sign हुआ था, ठीक है ना। सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन भी बोला गया इसको टू टू थ्री वन यहां लिखा हुआ।
इसमें क्या हुआ था कि जो पी फाइव प्लस वन थी, यानी जो परमानेंट मेंबर्स थे पांच नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को, जर्मनी ने मिलकर ईरान के साथ एक डील साइन की थी, ठीक है ना, कि ईरान अपने न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस को कम करेगा, ईरान के ऊपर से हम लोग सैंक्शंस हटाएंगे, ये सब वगैरह वगैरह। यूएसए में डोनाल्ड ट्रंप आए और डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ इस एग्रीमेंट को कैंसिल कर दिया। अभी जब डोनाल्ड ट्रंप ने इस एग्रीमेंट को कैंसिल कर दिया, ये जो 2015 की न्यूक्लियर डील जो इतनी मुश्किल से हुई थी ओबामा के समय, 2017-18 के लगभग डोनाल्ड ट्रंप ने इस चीज को कैंसिल कर दिया। अभी इस पूरी डील में एक स्नैप बैक मैकेनिज्म था। स्नैप बैक मैकेनिज्म क्या बोलता है, देखिए, वेयर इज द पेन, हाँ, the so called snapback mechanism to impose United Nations sanction is one of the most unusual parts of the deal. In the event that Iran is perceived as violating it, the agreement allows the full raft of penalties to resume automatically without a vote on the council that would risk a veto of its permanent member, namely Russia, Iran's closest ally in the council. यानी कि ये जो भाई आपकी डील हुई थी joint comprehensive programme of action, इसमें यह बोला गया था कि एक स्नैप बैक मैकेनिज्म है। स्नैप बैक मैकेनिज्म के चलते अगर ईरान ने जो जो भी कमिटमेंट्स किए थे अपनी इस डील के अंदर, अगर ईरान अपनी कमिटमेंट से वापस जाता है तो ईरान के ऊपर पूरे सैंक्शंस फिर से लगा सकते हैं। अभी के लिए यूएसए कह रहा है कि ईरान के ऊपर पूरे के पूरे सैंक्शंस हमने फिर से लगवा दिए, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि ईरान डील से बैक ट्रैक नहीं हुआ है, डोनाल्ड ट्रंप डील से बैक डायल हुए थे, बैक ट्रैक हुए थे। बड़ी मुश्किल से जो बराक ओबामा ने ये डील साइन करवाई थी ईरान के साथ, इससे पीछे खींच लिया अपने आप को किसने, डोनाल्ड ट्रंप ने। और ये स्नैपबैक मैकेनिज्म ये बोलता था कि अगर ईरान वॉयलेट कर रहा है अपने एग्रीमेंट्स को तो उसके ऊपर फिर से सैंक्शन लग जाएंगे और किसी तरीके का कोई वीटो नहीं हो पाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। लेकिन यहां पे जो माइक पॉम्पियो ने अभी बोला है, यूएस ने जो अभी बोला है कि ईरान के ऊपर पूरे सैंक्शंस लगा दिए गए, इसके अगेंस्ट वॉइसेज आई हैं। जो यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेरेस, एंटोनियो गुटेरेस का ये बोलना है कि भाई देखिए ईरान के ऊपर अभी पूरे सैंक्शंस नहीं लगे, ईरान के ऊपर पूरे सैंक्शंस तब लगेंगे जब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हमको ग्रीन लाइट दे देगा। और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में ईरान के बहुत से दोस्त हैं, रशिया और चाइना, दोनों लोग इस डिसीजन को वीटो कर देंगे। कहीं ना कहीं देखा जाए तो गलती यूएसए की है। यूएसए ने उस डील को तोड़ा और उसके बाद यूएसए पूरी तरीके से सैंक्शंस लगाना चाहता है ईरान के ऊपर, लेकिन पूरी तरीके से सैंक्शंस लगाने में ना रशिया इंक्लूडेड है ना चाइना इंक्लूडेड है, और इवन जो यूएसए के अलाइज हैं, यूएसए के अलाइज जैसे कि इंग्लैंड, जैसे कि फ्रांस, जैसे कि जर्मनी, ये लोग भी बोल रहे हैं कि नहीं भैया ईरान के ऊपर पूरे सैंक्शंस हम नहीं लगाएंगे। कहीं ना कहीं ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी भी इस बात से डोनाल्ड ट्रंप से बहुत नाराज थे कि डोनाल्ड ट्रंप यूनिलैटरली उन्होंने अपने को आपको वापस खींच लिया इस ट्रेड डील से ईरान के साथ, जो कि बड़ी मुश्किल से साइन हुई थी।
तो ये एक न्यूज़ निकल के आई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूएसए में इलेक्शन के माहौल में ऐसे यूनिलैटरल स्टेटमेंट्स आ रहे हैं जिनकी ओवरऑल इंटरनेशनल कोई वायबिलिटी ही नहीं है। मतलब यूएसए के पास ये ताकत ही नहीं है कि वो यूनिलैटरली पूरी दुनिया को ये बोल दे कि हम सैंक्शंस लगा रहे हैं ईरान के ऊपर, ठीक है ना। तो बहुत सारी कंट्रीज ने अभी भी ईरान के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगाया, बट यूएस इतनी बड़ी इकोनॉमी है, उसके ही सैंक्शंस ईरान को बहुत हर्ट कर रहे हैं। अगली न्यूज़ है थाईलैंड प्रोटेस्टर्स चैलेंज मोनार्की। देखिए दोस्तों, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। थाई कैपिटल में जो मोनार्क हैं थाईलैंड के, उनके अगेंस्ट में फिर से एक एंटी गवर्नमेंट डेमोन्स्ट्रेशन शुरू हो चुका है। ये डेमोन्स्ट्रेशन की खबरें एक साल पहले भी आई थी, लगभग एक से दो महीने पहले भी आई थी और ये अब भी आ रही हैं। जो रॉयल पैलेस है वहां पे सनम लुआंग नाम के फील्ड है, वहां पे हजारों की तादाद में जो प्रोटेस्टर्स हैं वो बैठे हैं और वो बोल रहे हैं कि हमको पूरी की पूरी डेमोक्रेसी चाहिए। तो सवाल उठता है कि क्या थाईलैंड में पूरी की पूरी डेमोक्रेसी नहीं है? है, थाईलैंड में पूरी डेमोक्रेसी है दोस्तों। एक्चुअली में 1932 रेवोल्यूशन हुआ था, 1932 से पहले एब्सोल्यूट मोनार्की थी थाईलैंड में, तो एक मोनार्क राज करता था। बाद में वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की हो गई। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में प्राइम मिनिस्टर है, वो राज करता है और उसको लोग चुनते हैं, बट कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में जो प्रेसिडेंट है वो एक खानदान का होता है। और रिसेंटली जो थाईलैंड के प्रेसिडेंट है वो बड़े मजे में इधर उधर पार्टी करते हुए नजर आए हैं। कोरोना वायरस के पैंडेमिक में थाईलैंड में लोगों की हालत खराब थी, टूरिज्म बंद हो गया तो लोगों के पास खाने के पैसे नहीं थे, और थाईलैंड के जो प्रेसिडेंट थे वो जर्मनी के एक होटल में मजे ले रहे थे, बहुत सारी लेडीज को लेके गए थे अपने साथ। तो इसके चलते अब प्रो डेमोक्रेसी डिमांड्स उठ रही हैं थाईलैंड में। बैंकॉक में धरना प्रदर्शन हुआ 20 सितंबर को 2020 को एक बड़े मेजर स्केल पे, और ये बोला गया कि भैया हमको कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी में नहीं चाहिए, हमको पूरी डेमोक्रेसी दो। इसके ऊपर बनाऊंगा मैं आपको एक अलग से statement, general studies paper two में ये चीज आपको काम आएगी। फिर make ethics code must for all news channels, NBA tells SC. NBA क्या है? National news broadcasters association. News broadcasters association ने सुप्रीम कोर्ट से बोला है कि भैया आप एक कोड ऑफ एथिक्स बनाइए और उस कोड ऑफ एथिक्स में लिखा होगा कि भैया सारे न्यूज चैनल्स पे अगर वो मैलिशियस कंटेंट को प्रमोट करते हैं, बायस कंटेंट को प्रमोट करते हैं, रिग्रेसिव कंटेंट को प्रमोट करते हैं, तो उनके ऊपर सैंक्शंस लगाए जाएंगे। यहां पे बात की जा रही है एक programme code of the cable television network rules 1994 की। देखिए बहुत सारे ऐसे न्यूज चैनल्स हैं दोस्तों जो न्यूज ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन के मेंबर हैं, तो जो चैनल्स तो एनबीए के मेंबर हैं उनके ऊपर तो चलो एनबीए के नियम कानून चलते हैं, बट ऐसे बहुत से चैनल्स हैं जो एनबीए के मेंबर्स नहीं हैं, अभी उनके ऊपर एनबीए के नियम कानून नहीं चलते हैं। तो अगर एक प्रोग्राम कोड को ओवरऑल एप्लीकेबल किया जाएगा तो जितने भी न्यूज चैनल जो भी ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं उनको अपने आप को उस प्रोग्राम कोड से अवॉइड करना पड़ेगा।
अब ये सब हो क्यों रहा है? आप बहुत आराम से गेस कर रहे हैं ये सब क्यों हो रहा है। सुदर्शन टीवी पे बिंदास बोल नाम का एक प्रोग्राम आ रहा था, इसको बंद किया सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि भैया कुछ सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज्म आना चाहिए जिससे अगर कम्युनल कंटेंट को टीवी पे ब्रॉडकास्ट किया जाता है तो कुछ प्रपोज्ड पेनाल्टीज हो। तो इसके चलते नेशनल ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट से बोला है कि आप एक एथिकल कोड बनाइए, कोड ऑफ कंडक्ट बनाइए, कोड ऑफ एथिक्स बनाइए, और उस कोड ऑफ एथिक्स में आप programme code of cable TV television networks rule को जोड़िए, ताकि इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कोई, कोई news channel national broadcasters association से एफिलिएटेड है या नहीं है, उसको उस प्रोग्राम कोड को मानना पड़ेगा, कोड ऑफ एथिक्स को मानना पड़ेगा, और अगर कोड ऑफ एथिक्स को नहीं माना तो उसको पीनलाइज किया जाएगा। और भाई फिर आज की final news, generated over 9 lakhs man days of work under Garib Kalyan Rozgar Abhiyan in 6 states. देखिए प्रधानमंत्री जी ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुरू किया था बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। अभी देखिए किया तो पूरे देश में था लागू। क्या था ये? Employment cum rural public work campaign. इसमें क्या बोला गया कि भैया जो पब्लिक के काम है, ठीक है ना, उन पब्लिक के कामों के थ्रू लोग जो कि विलेजेस में रह रहे हैं या वो लोग जो कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के चलते अपने स्टेट्स में वापस जा रहे हैं, उनको उनके घर के पास लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज दी जाएंगी। अभी इसके चलते रेलवेज ने बोला है कि हमने लगभग 9,80,000 मैन डेज ऑफ वर्क को सत्रह अठारह सितंबर तक एग्जीक्यूट कर दिया है। यह बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में एग्जीक्यूट किया गया है, जहां पे सबसे ज्यादा माइग्रेंट वर्कर्स हैं। इसके चलते एक सौ चौंसठ रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को एग्जीक्यूट किया गया है और लमसम 12,276 वर्कर्स को एंगेज किया गया और 2,056 करोड़ अब तक कॉन्ट्रैक्टर्स को दिए जा चुके हैं। यानी कि प्रोग्राम को कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू एग्जीक्यूट किया गया और ये कॉन्ट्रैक्टर्स पेमेंट करेंगे उन वर्कर्स को। अभी कॉन्ट्रैक्टर अगर वर्कर को पेमेंट कर रहा है तो कहीं ना कहीं करप्शन के चार्जेस, करप्शन के चांसेस बनते हैं, हालांकि उस पर नहीं जानते। रेलवेज ने बहुत सारे वर्क्स को एग्जीक्यूट करवाया है। कौन-कौन से वर्क्स हैं? तो भैया construction and maintenance of approach roads for level crossings, development of development and cleaning of silted waterways, trenches and drains on the tracks को हटवाना, construction and maintenance of approach road to railway stations. तो इस तरीके के प्रोजेक्ट्स को रेलवे ने एग्जीक्यूट किया। Nine lakh seventy nine thousand five fifty seven man days of work को पैदा किया। कौन-कौन से स्टेट्स में पैदा किया, कितने वर्कर्स को एम्प्लॉय किया, तो बारह हजार दो सौ छिहत्तर अठारह सितंबर तक। कितना पैसा रिलीज हुआ, दो हजार छप्पन दशमलव संतानवे करोड़। अगर ये स्टैट आप इस योजना के साथ कोट कर देते हो, अगर किसी क्वेश्चन में ये योजना आ जाती है, भैया नंबर बढ़ जाएंगे आपको। इस प्रधानमंत्री गरीब कल्याण जो अभियान, रोजगार अभियान है, इसमें मिशन मोड में बोला गया था कि भैया इन वर्कर्स को 125 दिन का काम दिया जाएगा और इसको लागू किया गया था 116 डिस्ट्रिक्ट्स में, ठीक है ना।
लमसम पचास हजार करोड़ के पब्लिक वर्क्स इस प्रोग्राम के अंदर कराए जा रहे हैं और बारह अलग अलग मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं, जिसमें इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज हैं जैसे ministry of rural development, Panchayati Raj, ministry of mines, environment, railways, new and renewable energy, telecom, बहुत एरी हैं, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स है जो मैंने आपको बता दी। अभी के लिए दोस्तों मैं इस लेक्चर को खत्म करता हूँ। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ आप इन वीडियोस को शेयर करें। आप शेयर करोगे तो व्यूएबिलिटी बढ़ेगी, तो मुझे मदद मिलेगी। Thank you for watching, have a great day.